नमस्कार बच्चों, आज हम लेखक स्वयं प्रकाश द्वारा लिखी गई कहानी नेताजी का चश्मा पढ़ेंगे। नेताजी का चश्मा के लेखक स्वयं प्रकाश जी ने अपने इस पाठ के माध्यम से उन नागरिकों के योगदान के महत्व को उभारा है जो गुमनामी के पन्नों में खो गए हैं। देश के निर्माण में उन सभी ने अपने अपने तरीके से योगदान दिया है, जिनके नाम से भी सभी अपरिचित है। कैप्टन नामक चश्मे वाले की देशभक्ति भी उसी के कस्बे तक सीमित थी। हालदार साहब कंपनी के काम से कस्बे में पंद्रह दिन बाद आया करते थे। ये कस्बा एक सामान्य कस्बा ही था। इसमें कुछ कच्चे और पक्के घर थे। लड़के लड़कियों के लिए एक स्कूल भी था। नगर पालिका कस्बे के लिए यदा कदा काम भी किया करती थी। नगर पालिका ने कस्बे के चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाने का फैसला किया और कस्बे के इकलौते स्कूल के इकलौते ड्राइंग मास्टर मोतीलाल जी को मूर्ति बनाने का कार्य सौंप दिया गया। मोतीलाल जी ने एक महीने में संगमरमर पत्थर से नेताजी की छाती तक की मूर्ति बनाकर तैयार कर दी, पर उसमें चश्मा लगाना भूल गए या पत्थर का पारदर्शी चश्मा लगाने में असफल रहे होंगे। मूर्ति चौराहे पर लगा दी गई। मूर्ति देखकर कस्बे के लोगों में भी देश के लिए कुछ करने का उत्साह जागता था। उन्होंने नेताजी की मूर्ति में असली चश्मा लगा दिया था। हालदार साहब जब पहली बार वहाँ से गुजरे तो उन्हें लोगों का ये प्रयास और विचार पसंद आए। उन्हें लगा कि लोगों ने में नेताजी के प्रति आदर और सम्मान है। अलग अलग समय पर आने पर हालदार साहब को मूर्ति में हर बार नया चश्मा दिखाई देता। हालदार साहब आश्चर्यचकित हुए और जिज्ञासावश उन्होंने पान वाले से हर बार मूर्ति के चश्मे बदलने की बात पूछी। पान वाले ने उन्हें बताया कि कैप्टन चश्मे वाला नेताजी का चश्मा बदल देता है। जब किसी ग्राहक को मूर्ति पर लगा चश्मा पसंद आ जाता है तो वह उसे वो चश्मा उतार कर दे देता है और नया चश्मा मूर्ति पर लगा देता है। उसे बिना चश्मे की मूर्ति अच्छी नहीं लगती। पान वाले ने यह बताया कि मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल मूर्ति को चश्मा लगाना भूल गए थे, जो कैप्टन को ठीक नहीं लगता था। उसने मूर्ति को एक सामान्य और सचमुच के चश्मे का चौड़ा काला फ्रेम पहना दिया था।
हालदार साहब कैप्टन चश्मे वाले से बहुत प्रभावित थे, जिसने अपनी देशभक्ति से मूर्ति को अधूरेपन से बचाया था। उन्होंने पान वाले से उसके बारे में ये भी पूछा कि क्या वह नेताजी की फौज का कोई सिपाही था। पान वाले ने मुस्कुराते हुए कहा कि लंगड़ा व्यक्ति फौज में कैसे जा सकता है। तभी वह उस तरफ से जाते हुए कैप्टन को दिखाता है। कैप्टन एक पतला दुबला सा बूढ़ा व्यक्ति था, जिसके पास एक संदूकची और बॉक्स था। बॉक्स पर तरह तरह के चश्मे लटक रहे थे। जिस ढंग से पान वाले ने हालदार को कैप्टन का परिचय दिया था, वह उनको पसंद नहीं आया। हालदार कैप्टन के बारे में और भी जानना चाहते थे, परंतु व्यस्त होने के कारण पान वाला बताने को तैयार नहीं था। हालदार साहब दो साल तक लगातार कस्बे में आते रहे और नेताजी की मूर्ति के बदले हुए चश्मे देखते रहे। एक बार हालदार साहब उधर से गुजरे तो उन्हें नेताजी की मूर्ति पर चश्मा नहीं दिखाई दिया। पान वाले से पूछने पर हालदार साहब को कैप्टन के मरने की बात पता चली। वह ये सुनकर चले गए और ये सोचने लगे कि देश के भविष्य का क्या होगा, जिसकी जनता देश के निर्माण करने वालों पर हंसती है और अपने लिए बिकने के मौके ढूंढती है। पंद्रह दिन बाद हालदार साहब फिर उधर से गुजरे। उन्होंने सोच लिया कि आज चौराहे पर रुककर वे मूर्ति की तरफ देखेंगे ही नहीं। पर अचानक उनकी नज़र उस ओर गई तो हैरान हो गए कि मूर्ति पर बच्चों ने सरकंडे से बना चश्मा पहना दिया था। ये देखकर हालदार साहब भावुक हो गए। उन्होंने बच्चों की भावना का सम्मान करने के लिए मूर्ति के सामने अटेंशन में खड़े होकर नेताजी को प्रणाम किया।